Subscribe नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे? Hi everyone, welcome back my channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ करेमुआ के वडा की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। आपने करेमुआ की सब्ज़ी बहुत खाई होगी, आज मैं आपको करेमुआ का वडा बनाकर दिखाऊंगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं करेमुआ के वडा को बनाना। करेमुआ का वडा बनाने के लिए हमने यहाँ पर हाफ के जी करेमुआ ले रखा है। करेमुआ का ये जो कड़ा भाग है इसे हम काट कर अलग कर देंगे। हम सिर्फ पत्तियों का ही वडा बनाएंगे। सबसे पहले हम इसकी पत्तियों को अलग कर लेते हैं, फिर इसे हम चार से पाँच बार साफ पानी से वॉश कर लेंगे, फिर इसे हम बारीक काट लेंगे। और ये हमने करेमुआ को बारीक काट लिया है और काटने से पहले इसे हमने चार से पाँच बार साफ पानी से अच्छे से वॉश कर लिया था। अब हम ये मिक्सिंग बॉल लेंगे और बॉल में हम डाल देंगे कटे हुए करेमुआ को। हम करेमुआ को काटने से पहले वॉश ज़रूर कर लेंगे, क्योंकि ये खेतों में होता है तो इसमें मिट्टी वगैरह भी लगी रहती है, इसलिए इसे हमें अच्छे से धुलना बहुत ही ज़रूरी है। और ये हमने करेमुआ को डाल दिया है बॉल में। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं रफली चॉप किए हुए प्याज। हमने यहाँ पर एक प्याज को रफली चॉप कर लिया है इस तरह से। चार बारीक कटी हरी मिर्च और कुटी हुई अदरक इसमें हम डाल देंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को इसमें स्किप कर दीजिए। अब हम ऐड करेंगे कुछ मसालों को। हम इसमें ऐड कर रहे हैं वन टेबल स्पून हल्दी powder, one tablespoon dry mango powder. आप चाहें तो इसमें लेमन का रस या फिर चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप इसे स्किप कर दीजिए। अब इसमें हम ऐड करेंगे फाइव टेबल स्पून के लगभग बेसन। बेसन को डालने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे गेहूं का आटा। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं थ्री टेबल स्पून गेहूं का आटा। गेहूं का आटा हम इसमें मिला रहे हैं इसको और हेल्दी बनाने के लिए। आप चाहें तो इसे सिर्फ बेसन में भी बना सकते हैं। हमने यहाँ पर गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल किया है। मिला लेंगे हाथों से सारी चीज़ों को। ये काम चम्मच से नहीं हो पाएगा, इसलिए हमें हाथों से मिलाना होगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून नमक। नमक डालने के बाद इसे हम फिर से मिला लेंगे हाथों से। और ये हमने नमक को हाथों से अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी तक हमने इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। अब इसमें हम फिर से ऐड कर रहे हैं फोर टेबल स्पून गेहूं का आटा। गेहूं का आटा डालने के बाद इसे हम फिर से मिक्स कर लेंगे। आप इसमें गेहूं के आटे और बेसन की जगह पर उड़द की दाल और चने की दाल को भिगोकर इस्तेमाल कर सकते हैं वडा बनाने के लिए। बहुत ही टेस्टी वडा बनता है। आपने करेमुआ की बहुत सब्जी खाई होगी, पर आप इस तरह से करेमुआ का वडा बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसमें हम आवश्यकता अनुसार पानी डालते हुए इसका मिक्सचर तैयार कर लेंगे।
और ये हमने बड़ा के मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसका हम बड़ा बनाएंगे। कढ़ाई में हमने तेल को हीट होने के लिए रख दिया है। तेल गरम होने देंगे, तब तक हम बड़ा बना लेते हैं। बड़ा बनाने के लिए अपने हाथों में हम थोड़ा सा पानी लगाएंगे ताकि मिक्सचर हमारे हाथों में ना चिपके। अब हम इसको देखिए इस तरह से हम नींबू की साइज़ की एक बॉल लेंगे इस तरह से। अब इसको हम दोनों हथेलियों के बीच में रखकर इसे गोल करेंगे। अब इसको हम थोड़ा सा चपटा कर देते हैं इस तरह से। अब इसको हम हल्का सा शेप देते हैं इस तरह से हाथों से। इसी तरह से हम अपने बाकी के बड़े भी बना लेंगे। मैं आपको एक बड़ा और दिखाती हूँ बनाकर। अब हम फिर से हाथों में पानी लगाएंगे, थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे नींबू के साइज़ के बराबर और इसको दोनों हथेलियों के बीच में रखकर इसे हम गोल करेंगे इस तरह से। अब इसे इस तरह से हम चपटा कर देंगे और इसको चारों तरफ से हम शेप दे देंगे इस तरह से। और ये देखिए हमारा दूसरा बड़ा भी बन के तैयार हो गया है। इसी तरह से हम अपने बाकी के बड़े भी बना के तैयार कर लेंगे। हम थोड़ा-थोड़ा बड़ा बनाते जाएंगे और इनको तलते जाएंगे। तेल को हमने मीडियम फ्लेम पर गरम कर लिया है। तेल को हम बहुत हाई फ्लेम पर नहीं गरम करेंगे, हमें मध्यम गरम ही तेल चाहिए। अब हम एक एक बड़ा तेल में डालते जाएंगे, जितना एक बार में आएगा उतना हम तेल में डाल देंगे। यहाँ पर हमने तीन बड़े डाले हैं। अभी इसको हम डिस्टर्ब बिल्कुल भी नहीं करेंगे, नहीं तो ये टूट भी सकते हैं। अब ये एक साइड से सिक चुके हैं, अब इन्हें हम टर्न कर देंगे इस तरह से। इसी तरह से हम अपने बाकी के बड़े को भी टर्न कर लेंगे। हम बड़े को हाई फ्लेम पर नहीं सेकेंगे, इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पर ही सेकेंगे। अगर इन्हें हम हाई फ्लेम पर सेकेंगे तो ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, तब हमारे बड़े क्रिस्पी नहीं बनेंगे। इसलिए इन्हें हम मीडियम टू लो फ्लेम पर ही सेकेंगे। और ये हमने सारे बड़े पलट लिए हैं, अभी इन्हें हम दोनों साइड से सिकने देंगे। और ये हमारे बड़े लगभग दोनों साइड से सिक चुके हैं, अभी इन्हें हम थोड़ा सा और सेकेंगे। और ये हमने देखिए सारे बड़े सेक लिए हैं। अभी इनको हम कढ़ाई से बाहर कर लेते हैं। बहुत बढ़िया सा कलर आया है। बड़े को हम कढ़ाई से निकाल कर इसे एक टिश्यू पेपर पर रखेंगे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा तेल हो वो सोख हो जाए। इसी तरह से हम बाकी के बड़े को भी तल के तैयार कर लेंगे। और ये हमारा लास्ट बैच फ्राई हो रहा है, इनको भी हम टर्न कर लेंगे। इसे हम अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे। और ये हमारा लास्ट बैच भी फ्राई हो चुका है। अब इसे हम कढ़ाई से अलग कर लेते हैं और इसको एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। और ये बहुत ही मज़ेदार टेस्टी करेमुआ का वडा बनके तैयार है। करेमुआ का वडा बहुत ही टेस्टी बना है। आप इसे सुबह या शाम की चाय के साथ में खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। करेमुआ वडा का ये वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, साथ ही मेरे चैनल को subscribe करिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you.